नमस्कार मैं हूँ ससी आये ज्रखन की टोप 25 परमुख खबर जानते हैं ज्रखन डिजीपी को मिला दो साल का एक्स्टेंसन ज्रखन के डिजीपी निदस सिनहा को दो साल का एक्स्टेंसन मिल गया है इस समद में गरीक करा एवं आपदा प्रवंदन विभाग ने अधिसुचन जारी कर दी है बतादे शिरी सिनहा एगारा फरवरी 2021 को राज के डिजीपी बने थे जारी अधिसुचना में कहा गया कि सुप्रीम कोट में पारित आदेश के अनुसरन में संग लोक सेवा आयोग द्वारा गठीत इंप्लेनमेंट समीती द्वारा अनुसंसित पैनल से महानी देशक एवं पुलिस महानी रिक्षक जार्खन के पद पर निरिया सीनह को नियुक जो पाकूर में 17 जुलाई को आकास में बादल चाहे रहेंगे तथा माध्यम दर्ज की बारिस होने की संभावना है केंद्रिय मौसम विभाग के बेग्यानिक उपेंद्र सिर्वास्तों ने बताया कि यही इस्थिती 18 वह 19 जुलाई को भीरा सकती है कुछ चगों पर हलकी ब 40 वह बजरपात की संभावना है बाबा धाम के परसाद की होम डिलेवरी करेगा डाक विभाग 12 जो 30 लिंगों में एक देवघर इस्थित बैदना धाम के परसाद के लिए अब बाबा नगरी जाने के ज़रुरत नहीं पड़ेगी आप चाहे तो उसे घर बैठे भी मंगवा सकते हैं बता दे डाक नेरीक छक संजय संगम के अनुसार इसके लिए डाक विभाग और मंदीर ट्रस्ट ने मिलकर योजना बनाई है आने वाले सावन से होम डिलेवरी सुरू कर दी जाएगी परसाद पाने के लिए आपको मंदीर ट्रस्ट की वेब साइट पर ऑनलाइन आ अभियुक्त आरके अनंद की अग्रिम जवानत पर ACV के BCS कोट में सुनवाई हुई सुनवाई के बाद अदालत ने ACV को जबाब दाखिल करने का निदेश दिया है इस मामले में अगली सुनवाई 31 जुलाई को होगी बता दे आरके अनंद ने याज का दाखिल कर अग्रिम ने सिकायत की थी बतादे सुबा के 10 वह से रजरापा मंदीर ओपी पूलिस भीर को काबू में नहीं कर पा रहे हैं जार्खन की गटबंधन सरकार की नई अद्योगिक नीती से नोकरियों के असर बढ़ने की संभवना जार्खन की कटबंधन सरकार नई रोजगार सिरेजित करने की दिशा में गम भीरता से काम कर रही है बतादे नई अद्योगिक नीती इसका ताजा उधारान है राजे में निवेस कैसे बढ़े नई उध्यों कैसे आए कैसे ज़्यादा नोकरियों के मौके बने इन सभी बातों की अद्योगिक नीती में चिंता की गई है मुखिमांति हेमान सुरे ने इस बर्श को नोकरियों का साल गोसित कर रखा है उनकी सोच को अमली जामा पहनाने और धरातल पर उतारने के लिए राज सरकार के अलग अलग पिभागों में रिक्त करीब डेर लाग पद भरने के साथ ही नीजी छेत्र की नोक्रियों में अस्थाय युगाओं के लिए आरक्षन के प्रविधान सहीत तमाम अने तरह के जतन क किये जा रहे हैं इपोर्टल बंद कैसे पढ़े गरीव छात्रे चात्र विती से वंचित छात्रों की अधिकार को लेकर गुरु आरको छात्र विती अधिकार मंच ने राज धानिक के जैपाल सिंग मुंडाई स्टेडियम के समीप परदसन किया परदसन में कई जीलों के छ मुक्त भोगी छात्रे पिछले चार माचे परखंड अस्तर से लेकर मंतिर तक अपनी आवाज पहुंचा रहे हैं लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है इसे छात्रों में आक्रोस है रांची छट्रे विकास प्राधिकार ने बिना नक्सावाले निर्मान कारे के बिरूत करवाई की सुर्वात कर दी है और आर डिये के रडार पर आलिसान माकान से लेकर वैकवेट हौल गोदाम वेर हाउस सामिल है इंजिनियारों की दो टीम विशेस रूप से ऐसे निर्मान अस्थल को चिनीत कर उन्हें नोटिस देने में जूट गई है बिना नक्सावाले निर्मान में सी एंटी की जमीन से जुड़े मामले ज़्यादा है संसाधनों की कमी के बावजूद ज्यारखन में करोना से लड़ने के लिए पुखता इंजाम मुक्ष मंत्री ज्यारखन में संसाधनों की कमी है लेकिन इसके बावजूद परदेश में करोना से जंग लड़ने के लिए पुखता इंजाम किये गए है इस बात का दावाद सुक्रोबार को मुख्यमंति हमंसुरे ने किया बता देवे रामगार जी लेके गोला परखण अंतरगत अपने पैतरी गाउन नेमरा में मीडिया से बात कर रहे थे उन्होंने बताया कि पहली और दूसरी लहर के दोरान भी आपता विभाग और स्वास्थ विभाग ने काफ़ी मकसद कर अस्पतालों में बेहतर बेवस्ता की ज्यारखण में 55 नए केस मिले हैं जो राची से 7, पूर्वी सिम्हूम 17, बुकारो 3, धनबाद 1, रामगड 2, पच्मी सिम्हूम 4, कोडारमा 2, पलामू 3, देवगर 3, गुमला 4, लातेहार 3, कडवा 1, लोहरदागा 2, जामतरा 2, धूमका से 1 मरीज मिले हैं ज्यारखण में कूल एक्टिव केस की संख्या 340 है भारत में 38 या 109 नए केस मिले हैं भारत में कूल एक्टिव केस की संख्या 4, 14, 361 है